madhya pradesh में shivraj सिंह चौहान, Kamal Nath और jyotiraditya scindia अपनी साख बचाने के लिए लगे हुए हैं और इसके लिए दिन रात पसीना बहा रहे हैं। jyotiraditya scindia, जिन्होंने congress की सरकार गिरवाकर madhya pradesh में भाजपा की सरकार बनवाई थी, और ये वही jyotiraditya scindia हैं जो सड़क पर आने की बात करते थे किसानों के लिए और अतिथि शिक्षकों के लिए, जिसके जवाब में Kamal Nath ने कह दिया था कि ठीक है, सड़क पर बैठ जाइए। लेकिन अभी जो सर्वे आया है वो बेहद चिंतित करने वाला है jyotiraditya scindia के लिए, क्योंकि इस सर्वे में jyotiraditya scindia की हवा टाइट होने वाली है और लग रहा है कि चंबल की जनता महाराजा को कहीं हकीकत में सड़क पर बैठाने वाली तो नहीं है। नमस्कार, मैं हूं girraj Sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. jyotiraditya scindia दिन रात मेहनत करके भाजपा के कार्यकर्ताओं में जान फूंकने का काम कर रहे हैं। कह रहे हैं मेरा बूथ सबसे मजबूत, मेरा बूथ सबसे मजबूत। सफेद कुर्ते पजामे में jyotiraditya scindia पूरी दम से अपने कार्यकर्ताओं में जोश भरने में लगे हुए हैं और बाकायदा Twitter के माध्यम से इसे शेयर भी कर रहे हैं। लेकिन godi media के चैनल जी न्यूज का एक सर्वे आया है, उस सर्वे में जो बात बताई जा रही है वो तो कुछ और ही तरफ इशारा कर रही है, भले ही jyotiraditya scindia कितनी ही जान फूंकने का काम करें, क्योंकि इस सर्वे में बताया जा रहा है कि जो congress की सीटें हैं वो करीब 136 से 140 आ रही हैं और भाजपा की करीब 85 से 90 के बीच में सीट बताई जा रही है। और जो वोट शेयरिंग बताया जा रहा है वो congress का 46% तो bjp का 43% है और अन्य का 11%। वहीं अगर हम बात करें चंबल क्षेत्र की जो 34 सीटें हैं, उन 34 सीटों में भाजपा की मात्र 8 से 10 सीटें बताई जा रही हैं, तो congress की बताई जा रही है 24 से 26 सीटें। ऐसे में jyotiraditya scindia पर सवालिया निशान खड़ा हो सकता है अगर ये सर्वे परिणामों में सही साबित हो गया। हालांकि इस तरह के सर्वे समय-समय पर आते रहते हैं, लेकिन godi media, जिससे पूरा देश भाजपा के चरण चुंबन के तौर पर जानता है, अगर वो चैनल कह रहा है कि congress की इतनी सीटें आ रही हैं और भाजपा की इतनी, तो यह अपने आप में भाजपा को सोचने पर मजबूर कर सकता है और साथ ही साथ jyotiraditya scindia को भी सोचने पर मजबूर कर सकता है। इस सर्वे को देखने के बाद jyotiraditya scindia के माथे पर चिंता की लकीरें तो जरूर आ रही होंगी। क्या उन्हें हकीकत में सड़क पर तो नहीं बैठना पड़ जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से jyotiraditya scindia congress का हाथ छोड़ करके भाजपा के साथ आए थे, ऐसे में भाजपा jyotiraditya scindia से भी उम्मीदें लगाए बैठी होगी कि कम से कम चंबल क्षेत्र में jyotiraditya scindia भाजपा को ज्यादा से ज्यादा सीटें दिलवा पाएं। अगर चंबल क्षेत्र में jyotiraditya scindia भाजपा को ज्यादा सीटें नहीं दिलवा पाते हैं तो ऐसे में महाराज के वर्चस्व पर सवाल खड़ा हो जाएगा और कहीं ना कहीं भाजपाई यही मन में सोचेंगे कि jyotiraditya scindia को इस बार लेने का मतलब क्या हुआ, जब वो हमें सीटें नहीं जितवा सकते हैं चुनाव में तो फिर jyotiraditya scindia की जो बकत है वो कहीं ना कहीं भाजपा में कम हो जाएगी। क्योंकि पिछली बार तो इसीलिए jyotiraditya scindia को पद और उनके साथ आने वाले विधायकों को इसलिए टिकट और पद दे दिए गए थे क्योंकि उन्होंने सरकार बनवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। हालांकि उन्हें इस बार भी टिकट दिए गए हैं मैक्सिमम कैंडिडेट को जो jyotiraditya scindia के समर्थक हैं, लेकिन अगर हार जाते हैं तो क्या उनकी राजनीति हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी? हमेशा के लिए उनके ऊपर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा और उन्हें फिर से चंबल रीजन में अपना वर्चस्व खड़ा करने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी, या फिर यह सर्वे समय रहते बदल जाएगा, jyotiraditya scindia के फेवर में आ जाएगा, bjp के फेवर में आ जाएगा, या फिर यह सर्वे congress के फेवर में ही रहेगा। इस पर चंबल की जनता और madhya pradesh की जनता क्या सोचती है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। बताइए क्या महाराजा हकीकत में सड़क पर बैठ जाएंगे या सड़क पर बैठने से बच जाएंगे इस प्रकार के इस बार के madhya pradesh विधानसभा चुनाव में। Saral Talk की आवाज को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के फेसबुक, Twitter, Telegram, Instagram सभी पेजों को आप जरूर फॉलो कीजिए। और अंत में सभी से एक अपील है कि Saral Talk को आप ज्वाइन व थैंक्स बटन के द्वारा आर्थिक रूप से सहयोग प्रदान कीजिए, जिससे हम और बेहतर स्वतंत्र पत्रकारिता कर सकें। नमस्कार।